गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स जैसा कि हमने इसके पहले वीडियो में email के बारे में समझा था कि email क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक मेल है जिसके थ्रू हम अपने मैसेजेस, अपनी फाइल्स जो है वो दूसरे पर्सन के पास भेज सकते हैं और उसके लिए हम various types of email accounts जो हैं वो बना सकते हैं, जैसे कि जीमेल या फिर हमारा वाई मेल, हॉटमेल। और जो हमारी email है वो बहुत फास्टली चली जाती है, इनएक्सपेंसिव होती है, यूज़ करने में आसान होती है, यूज़र फ्रेंडली होती है। जस्ट मिनट्स में हम एक email को एक जगह से दूसरी जगह पर सेंड कर सकते हैं। उसकी हम सॉफ्ट कॉपी अपने कंप्यूटर में सेव भी रख सकते हैं और उसका प्रिंट आउट भी जो है वो टाइम टू टाइम अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंगली निकाल सकते हैं। तो बेटा आज हम सीखेंगे कि हमारा जो email एड्रेस है वो कैसे बनता है। बेटा मैं इसकी email एड्रेस बनाने के लिए आप सबकी ऑनलाइन क्लास भी लूँगी, तो आप सब ज़रूर उसको ज्वाइन कीजिएगा। उसमें मैं आपको email को डायरेक्ट बनाना भी सिखाऊंगी नेट के ऊपर। अभी फ़िलहाल हम इसके अंदर देखते हैं कि जो हमारा email है उसके जो है वो दो पार्ट्स होते हैं। जैसे कि आपको ये नज़र आ रहा है ShikshaBharti at the rate Gmail dot com. तो दो पार्ट जो है वो कैसे डिवाइडेड है, एक पार्ट जो ये एट द रेट है उसके सिंबल से पहले होता है और एक पार्ट होता है जो एट द रेट सिंबल के बाद होता है। जो पहला पार्ट होता है यानी कि शिक्षा भारती इसमें लिखा हुआ है, वो है हमारा यूज़र नेम। क्या है वो हमारा यूज़र नेम। पहले पार्ट को हम क्या कहते हैं, यूज़र नेम। और जो पीछे हमारा जीमेल है यानी कि वो क्या है, हमारा email की सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। इसको हम जीमेल की बजाय वाई मेल भी हो सकती है, हॉटमेल भी हो सकती है। तो ये है हमारा email सर्विस प्रोवाइडर। और इन दोनों को कौन अलग करता है, बीच में एट द रेट का साइन। कौन सा साइन, एट द रेट का साइन। तो जो हमारा email एड्रेस है उसके दो पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट होता है यूज़र नेम जो हम खुद रखते हैं, या जैसे कि हम अपने अपनी email बनानी है तो हम अपने नाम से रखेंगे। और दूसरा होता है डोमेन नेम, यानी कि जो सर्विस आप यूज़ कर रहे हैं उसको हम क्या कहते हैं, डोमेन नेम। तो जैसे हमने अपनी शिक्षा भारती की आईडी बनाई, ShikshaBharti at the rate Gmail dot com. अब इसको बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमें अपना email अकाउंट क्रिएट करना होगा। उसके लिए आप अपने ब्राउज़र पे, ब्राउज़र आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे इंटरनेट एक्सप्लोरर या फिर हमारा Netscape Navigator, Google Chrome, Mozilla Firefox, ये सब क्या है हमारे ब्राउज़र्स। इसके लिए आप कोई भी ब्राउज़र यूज़ करेंगे और उसके सर्च के ऑप्शन में सबसे पहले हम लिखेंगे, मान लीजिए हम जीमेल पर अपना अकाउंट बनाना चाहते हैं तो हम लिखेंगे W W W dot Gmail डॉट कॉम। तो जैसे ही हम जी मेल डॉट कॉम पे क्लिक करेंगे, ये जो स्क्रीन आपको नज़र आ रही है, ऐसी स्क्रीन आपको वहाँ पर नज़र आएगी। अगर आपका अकाउंट पहले से क्रिएट किया हुआ है तो आप email में अपना अकाउंट लिखिए और पासवर्ड लिखिए और साइन इन पर क्लिक कर दीजिए। ये तब करना है जब हमारा अकाउंट पहले से बना हुआ हो, लेकिन अगर हमारा अकाउंट नहीं बना हुआ है तो हम नीचे देखिए इसमें ऑप्शन नज़र आ रहा है क्रिएट एन अकाउंट, हम उस बटन पर क्लिक करेंगे और हमारे को जैसे ही हम उस बटन पे क्लिक करेंगे हमें एक फॉर्म नज़र आएगा जो ये आपको नज़र आ रहा है। इसमें देखिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं। सबसे पहले वो आपसे नाम पूछेगा, आपका फर्स्ट नेम, सेकंड नेम, फिर आप अपनी उसके अंदर ऑप्शंस देंगे कि मैं ये email आईडी चाहती हूँ। अगर वो वैलिड होगी या फिर मौजूद होगी तो वो आपको मिल जाएगी, नहीं तो वो आपको नीचे से सजेशंस दे देगा कि आप इनमें से भी कोई email आईडी रख सकते हैं। फिर वो पूछता है चूज़ अ पासवर्ड, आप अपना पासवर्ड रखिए, उसी पासवर्ड को वो कंफर्म कराता है। कई बार हम कोई वर्ड टाइप कर देते हैं और नीचे कंफर्म पासवर्ड जब हम डालते हैं हम भूल जाते हैं कि हमने कौन सा वर्ड टाइप किया था, तो इसलिए वो करवाता है कंफर्म पासवर्ड। तो वो दोनों जो हैं वो सेम होने चाहिए। उसके बाद वो पूछता है आपसे आपकी डेट ऑफ बर्थ, आप वो डालेंगे अगर वैलिड है, यानी कि अगर आप email आईडी बनाने के लिए वैलिड है तो वो आपकी email आईडी क्रिएट कर देगा। फिर वो आपसे पूछता है जेंडर, यानी कि आपका मेल है या फीमेल है, आप वो सेलेक्ट करेंगे। फिर आप अपना फ़ोन नंबर डालेंगे और उसके बाद नीचे जो ऑप्शन होता है क्रिएट, क्रिएट बटन पर क्लिक कर देंगे और आपकी email जैसे ही क्रिएट हो जाएगी, आपको ये जो नीचे फॉर्म दिखाई दे रहा है you will see a form to enter details, तो I accept ये बटन है I accept का, आपने एक्सेप्ट पर क्लिक किया तो आपका ये वेरीफाइंग अकाउंट का आपका जो फॉर्म है वो खुल जाएगा। इसमें आप वो फ़ोन नंबर जो है वो दोबारा से डालेंगे जो आपने ऊपर डाला था। उस फ़ोन नंबर पे आपके पास एक टेक्स्ट मैसेज आएगा, आप उस टेक्स्ट मैसेज को सेलेक्ट करेंगे और ओके बटन पर I accept पर क्लिक कर देंगे और आपकी जो email है वो कॉन्ग्रेचुलेशंस मैसेज के साथ क्रिएट हो जाएगी। इस तरह से हम email जो है अपनी क्रिएट कर सकते हैं। ये था हमारा अकाउंट को क्रिएट करने के लिए प्रैक्टिकल। अभी हम प्रैक्टिकल जो है वो मैं आप लोगों को लाइव सेशंस में इसके बारे में सारे के बारे में बताऊंगी। इसके आगे का हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।